बिग बो सीजन 12 की विनर दिपिका ककर को सलमान खान ने शो की सबसे डिगनिफाइड लेडी का टैक दिया था अक्सर सलमान को दिपिका का पक्ष लेते हुए भी देखा गया लेकिन अब खबर मिली है कि दिपिका ककर के जीतने से खुश नहीं थे सलमान खान जी हाँ बिलकुल ठीक सुन रहे हैं आप दरसल सूत्रों के हवाले से ऐसी जानकारी सामने आई है कि सलमान दिपिका के जीतने से बिलकुल खुश नहीं थे पुचाते थे कि इस बाग का सीजन श्री संथ जीतें क्योंकि सलमान के मताबिक श्री संथ इस टाइटल को डिजर्व करते थे और दिपिका नहीं श्री संथ यहां अपनी इमेज को क्लीन करने आए थे शो में एक एजिंडा लेकर आए थे जो कि शो के अंद तक पूरा भी हो गया श्री संथ ने ना सिर्फ अपनी इमेज बदली बलकि उन्हें काफी पॉजिटिव रिस्मान्स में मिला लेगिन चैनल ने दिपिका को विनर खोशित कर दिया क्योंकि वो चैनल की ब्रैंट है ऐसी जानकारी मिली है कि इस बात को लेखर ही फिनाले के दौरान भी चैनल और सल्मान खान के बीच काफी बहस हुई थी लेगिन आखिरकार चैनल ने सल्मान की बात नहीं सुनी और दिपिका ककर को विनर खोशित कर दिया अब कहा जा रहा है कि चैनल से इसी बात से सल्मान खान खासे नाराज है इतना ही नहीं खबर तो ये भी मिली है कि सल्मान अब आगे शो को होस्ट नहीं करेंगे और दो और सलमान ने न सिर्थ शो के साथ संबंध खत्म करने का फैसला किया है बलकि वो चैनल के साथ भी अब आगे काम नहीं करना चाहते आपको बता दें कि सलमान खान वैसे तो बिग बॉस को चौती सीजन से लगतार होस्ट कर रहे हैं तो अब ये देखने वाली बात रहेगी कि सलमान बिग बॉस के अगले सीजन में दिखाई देंगे या नहीं इसके अलावा आपको बता दें कि ऐसी भी खबर है कि कथित तोर पर चैनल और बिग बॉस के मेकर्स के बीच कांट्राक खत्म हो चुका है प्रडॉक्शन हाउस इसे रिन्यू करने के प्लानिंग नहीं कर रहा ऐसे में ये संभावनाएं भी बढ़ गई हैं कि शो आने वाले इस टाइम में दूसरे चैनल पर शिफ्ट हो जाए लेकिन भी अगर बात करें सलमान की तो ऐसा कहा जाता है कि साल 2016 में जब सलमान खान ने कुछ बातों पर बिग बॉस के मेकर्स पर अपनी नाराज की चताई थी तो उस वक्त चैनल ने सलमान के सुझावो और मांगो को मान लिया था लेकिन अब लगता है कि चीजे बदल चुकी है ऐसे में अगर ये बात वाकई सच है कि दिपिका के विनर बन जाने से सलमान ना खुश थे तो ऐसे में ये लगता है कि सल्मान के चैनल के साथ आगे काम नहीं करने के संभावनाएं वा कई बढ़ गई हैं तो अब इस खबर पर क्या है आपका रियाक्शन कमेंट सेक्शन में ज़रू बताएं